लोहगढ़ गांव के रेलवे ब्रिज पर दो मोटरसाइकिल आपस में टकराए, दो घायल हुए, घायलों को हॉस्पिटल में पहुंचाया। रविवार की रात आठ बजे पंचकूला पुलिस सूत्रों के अनुसार पति पत्नी एक मोटरसाइकिल पर सवार होकर लोहगढ़ गांव की ओर जा रहे थे कि रेलवे ब्रिज पर दो मोटरसाइकिलों की टक्कर हो गई। इस हादसे में पति और पत्नी दोनों को काफ़ी चोटें आई हैं। इस हादसे में सवार पति के टांगों, बाजू और कुल्हों पर काफ़ी चोटें आई हैं, जबकि पत्नी के चेहरे पर काफ़ी चोटें आई थी। राहगीरों ने दोनों घायलों को एम्बुलेंस से पिंजौर के हॉस्पिटल पहुंचाया, जिसके बाद उन्हें पीजीआई हॉस्पिटल चंडीगढ़ में रेफर कर दिया गया है। पुलिस सूत्रों के अनुसार बताया गया है कि इलाज के दौरान पति का एक पांव काट दिया गया है, जबकि कमर में फ्रैक्चर भी बताया गया है। शिकायतकर्ता ने गफलत व लापरवाही से मोटरसाइकिल को चलाने के आरोप लगाए हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर अगली कार्रवाई शुरू कर दी है।